सुंबल और फैमान फैन्स काफी इंतिजार कर रहे थे कि बढ़ी बिग बॉस में हमें हैश्टाग सुमान मोमेंट्स देखने को मिलेंगे रेकिन ऐसा हुआ नहीं है अब तक एक अफ़ता होने को आ रहा है बिग बॉस को शुरू हुए लेकिन बिग बॉस के घर में सुंबल तो राज कर रही हैं लेकिन उनके साथ उनके फेहमान नहीं है, इमली तो चा रही हैं लेकिन उनके साथ उनके को आर्टिस्ट नहीं है, चलिए लेकिन इस वक्त आपको बताते हैं कि कैसे अलेजड बॉइफ्रेंड जी हां, काफी जादा रूमर्स है सुम्बल और फेहमान के, कि ये दोनों एक साथ एक रिलेशनचिप में हैं, और क्योंकि को आक्टर्स को अकसर लिंक किया चाता है, देखें, रूमर्स तो थी कि प्रियांका और अंकित साथ आएंगे तो वो तो आ कर रही हैं फेहमान का जी हां, फेहमान को लेकर क्या कुछ बाते कर रही हैं, सुम्बल चलिए आपको बताते हैं, वल हलो गाईज और वलकम तु फीफा फूस, मैं हुजोती नाहक, जैसा मैंने कहा कि सुम्बल जो हैं, वो सोशल मीडिया पर लगातार ट्रेंड कर रही हैं, लगातार उनकी चर्चे हो रहे हैं, हर कोई उन्हें देखना चाह रहा है, हर कोई उनसे बात करना चाह रहा है, और बेसिकली हर कोई उन्हें Big Boss के फ्रेम पर, constantly देखना चाह रहा है, अब इन सारी चीजों के बीचों बीच में आपको बता दू कि शालीन के साथ बैट कर, वह पहमान के साथ अपनी याद दाजा कर रही थी और इसका क्लिपिंग सोशल मीडिया पर देऊ मच्छे मेरे सेट पर सेरिएसली लोगन दो को ले थे मुच्छे वह निदर को लेंगे क्यों कि बुल दो अज़ दो आगा था मुझे जो अच्छा लगता है मैं ले लेती हूँ जी हाँ कि जब मुझे कोई चीज फेहमान की अलमारी से या वाडरोब से अच्छी लगती है तो मैं वो चीज ले लेती हूँ तो ये बॉंडिंग ये दोस्ती तो कहीं या तो बेस्ट फ्रेंज में हो सकती है या फिर कपल्स में मैं आपको बता दूं कि सुंबल जो है वो लगातार फ फेहमान की लिए आते थे वो गिफ्ट भी वो जो है यू निकाल देती थी और फेहमान के आने से पहले वो गिफ्ट उपन कर देती थी तो इस तरीके से कई सारे डिसकॉशन्स वो कर रही है शालीन के साथ और इसी मोमेंट को फैंस काफी अप्रिशीट कर रहे हैं फैंस लि होगा